चलिए देखते हैं। आज एक कॉन्सेप्ट करना था, और सर कॉन्सेप्ट का क्या नाम था? कॉन्सेप्ट है हमारा अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का ना। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का हमारा बेसिकली ना फाइंड करना प्रॉफिट। तो अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का मतलब पहले एक बार दोबारा कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। नॉर्मली होता क्या था अनरियलाइज्ड प्रॉफिट में, जैसे कि मान लेते हैं एक कंपनी एक्स लिमिटेड है और एक कंपनी हमारा वाई लिमिटेड है। इसके पास स्टॉक है, मान लेते हैं इसके पास स्टॉक जो है वो है पचास हजार का। इसके पास, एक मिनट, इससे थोड़ा दूर कर देते हैं ना, ऐसे नीचे ले आते हैं। इसके पास स्टॉक है पचास हजार का, और ये स्टॉक पता है किसने बेचा? इस स्टॉक की अगर मैं कहानी बताऊं तो किसने बेचा? ये वाई लिमिटेड ने इसको बेचा हुआ है, और वाई लिमिटेड सारा नहीं बेच रहा, इस स्टॉक में से बीस हजार रुपए का स्टॉक बेचा है। किसने बेचा है? वाई लिमिटेड ने। और वाई लिमिटेड जब एक्स लिमिटेड को बीस हजार रुपए का बेच रहा है स्टॉक, तो बट ऑब्वियस है जब ये दोनों आपस में एमलगमेट नहीं हुए थे तो इसने प्रॉफिट मार्जिन पे बेचा होगा। अब ये कह सकता है कि भाई मैंने तुझे जो बीस हजार का सामान बेचा है उसके अंदर मान लेते हैं तीन हजार रुपये मैंने मार्कअप रखा है, इसको मार्कअप भी बोलते हैं, ध्यान रखना। मैंने प्रॉफिट रख के बेचा है, यानी मेरा सामान जो था ना, अगर तुझे मैं बताऊं कि सामान कितने का था भाई एक्स लिमिटेड, तो मेरा सामान था टोटल सत्रह का, यही होगा ना।
इसको हटा ही देते हैं, सिंपल बना देते हैं। तो, तो इसने क्या कहा वाई लिमिटेड ने कि जो मैंने तुझे बेचा है वो मुझे पड़ा था कितने का पता है, सत्रह का, और तीन हजार मैंने इसके अंदर प्रॉफिट जोड़ा और तुझे बेच दिया बीस हजार का, और ये बीस हजार रुपये तुझे तेरे स्टॉक के अंदर नजर आ रहा है। यही कहानी है। तो जब दोनों कंपनी मिल जाएगा तो ये अपने स्टॉक में से प्रॉफिट को एलिमिनेट करेगा, हटाएगा। और प्रॉफिट कितना है इसके अंदर, जब दोनों जुड़ेगा तो एक ही कंपनी हो जाएगी, तो प्रॉफिट कितना है तीन हजार, तो जो तीन हजार है उसे बोला जाएगा इसके अंदर अनरियलाइज प्रॉफिट। ये अपने स्टॉक को कम कर देगा किससे, तीन हजार से। तो सर तीन हजार से जब अपने स्टॉक को कम करेगा तो एंट्री क्या करेगा आपका, स्टॉक को क्रेडिट कर देगा। ये कितने से कम कर देगा, तीन हजार से, और किससे मैच कर देगा, गुडविल से। समझ रहे हो बात? तो सर यहाँ पे अगर अमाउंट में गिवन है ना तो कोई दिक्कत नहीं है। अब गिवन होता है परसेंटेज में तो कैसे निकाले? तो सबसे पहले जो कंपनी अगर किसी के स्टॉक में इंक्लूडेड है तो हमेशा सेलिंग प्राइस होगा वो। किसी के स्टॉक में बोला जाए इंक्लूडेड है तो हमेशा सेलिंग प्राइस होगा, क्योंकि इसने खरीदा है, इसके स्टॉक में इंक्लूड है तो सेलिंग प्राइस ही रहने वाला है। और वो बोले कि मैंने उसे इतने का कॉस्टिंग का इतने का बेच दिया जो उसके कॉस्ट में इंक्लूड है, तो वो अलग बात है हमारा, ठीक है ना। तो चलिए एक दो एडजस्टमेंट भी बुक का देखेंगे। तो इसके ऊपर क्या एडजस्टमेंट है, थोड़ा सा बस प्रॉफिट लॉस का कॉन्सेप्ट, ये चीजें जो मैं करा रहा हूँ ये होल्डिंग सब्सिडरी में भी काम आएगी। तो एग्जाम्पल नंबर वन, मान लेते हैं मेरा सेल्स हंड्रेड रुपीज है और जीपी ट्वेंटी परसेंट है। आपको यहाँ फाइंड करना है कॉस्ट। तो सर यहाँ पे कॉस्ट क्या होगा, अगर मैं कॉस्ट की मैं बात करूँ, कॉस्ट की बात करूँ तो सर कॉस्ट होगा यहाँ पे दो तरीके हैं। एक तो हम लेट कर लेंगे, जो चीजें क्वेश्चन मार्क होता है उसको हम लेट कर लेते हैं। तो अगर कॉस्ट पूछा जाए तो एक तो लेट करना है, और यहाँ पे सबसे मेन चीज लेट कब किया जाएगा ये भी है। अब देखिए जीपी किसके ऊपर है, जीपी किसके ऊपर है क्वेश्चन में कहीं नहीं बताया जीपी किसके ऊपर है। या तो कई बार क्या होगा, या तो बोलेगा जीपी इसके ऊपर है या तो जीपी, लेकिन इस क्वेश्चन में कहीं भी बताए कि जीपी किसके ऊपर है तो हमेशा कंसिडर करना सेल के ऊपर होगा, जब कुछ ना बोला जाए तो। तो सर सेल के ऊपर अगर जीपी है तो हमारा जो नॉर्मल होता है सेल्स जो होता है हमेशा क्या होता है sir, sales is equal to cost plus में जीपी कह दो या प्लस में प्रॉफिट कह दो, ठीक है ना। तो कॉस्ट प्लस ये, हमें सेल पता है जी पता है, सेल कितने का है सौ रुपए का है। कॉस्ट पता है, यही तो निकालना है। जीपी पता है, जीपी निकाला जा सकता है, बीस परसेंट सीधा सेल, क्योंकि ये किसके ऊपर है, सेल के ऊपर है, तो ट्वेंटी। तो सिंपल सा जवाब आ गया आपका सर एटी रुपीज का यहाँ पे क्या है, कॉस्टिंग है। और जीपी भी मैं पूछ लूं, अगर मैंने जीपी भी पूछा सपोज करो, तो जीपी भी इजीली निकाला जा सकता है। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, example number two sir, example number two में क्या है, मैंने अगेन दे दिया आपको सेल्स दे दिया क्वेश्चन मार्क, या सेल्स, सेल्स तो दे ही देते हैं आपको ना, सेल्स गिवन है, सेल्स दे दिया फिर से सौ रुपए। अब मैंने कह दिया जीपी ऑन कॉस्ट 25%, आपको निकालना है यहाँ पे जीपी, क्योंकि हर बार हमें जीपी निकालना पड़ेगा। और क्या निकालना है सर हमें, और निकालना है साथ के साथ आपको कॉस्ट। ठीक है, चलिए सर इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर क्या होगा सर, आपको फिर से अगेन फॉर्मेट में कहाँ जाना पड़ेगा, फॉर्मेट में जाना पड़ेगा हमें, क्या वही बातें लिखनी पड़ेगी। सेल्स क्या होता है हमारा, is equal to cost plus GP, cost plus GP. Sales हमें पता है सौ रुपए। इस बार ना जीपी पता है किसके ऊपर बोल रहा है, कॉस्ट के ऊपर बोल रहा है, और कॉस्ट हमें क्वेश्चन में गिवन नहीं है, कॉस्ट हमें क्वेश्चन में गिवन नहीं है, ठीक है ना। कॉस्ट अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट क्या है हमारा, मान लेते हैं एक्स, और जीपी हमें नहीं पता, लेकिन हम ये पता चल गया कॉस्ट को एक्स माने तो जीपी निकाला जा सकता है एक्स बाय फोर। एक्स की वैल्यू सॉल्व करिए, क्या होगा हमारा फाइव एक्स हंड्रेड और डिवाइडेड बाय फोर, फोर से मल्टीप्लाई करिए, कितने आ जाएंगे चार सौ, और is equal to five x and x, हाँ एटी आ गया एक्स। आपको पता चल गया एक्स एटी है तो आपने फाइंड कर लिया सर ये एटी है, और आपको पता है सेल्स और इसके बीच का डिफरेंस जीपी होगा तो ये हो गया ट्वेंटी। यहां तक कोई दिक्कत समझ में आ रहा है? यहां तक हमने निकाल लिया इजीली। तो सर इसके अंदर तो हमने कुछ ज्यादा लेंदी करा और यहां पे बिना इसके किए निकाला जा सकता था डायरेक्टली।
समझे? फर्क ये था इसके अंदर क्योंकि यहाँ पे हमें वैल्यू जो गिवन था ना वो सेल्स का वैल्यू गिवन था और जीपी जो है वो भी सेल्स पे कह रहा है, तो जो वैल्यू गिवन है उसी के ऊपर ग्रॉस प्रॉफिट बोला जाए तो सिंपल डायरेक्टली परसेंटेज मल्टीप्लाई करके निकाला जा सकता है। लेकिन यहाँ पे गिवन है सेल्स और जीपी किस पे कह रहा है, कॉस्ट पे। तो ऐसे सिचुएशन में हमें पूरा लेट एक्स करके करना पड़ेगा। दूसरा तरीका भी बताऊंगा कि एक टेबल है उसी के अकॉर्डिंग एग्जाम में क्वेश्चन रहता है मैक्सिमम टाइम तक। चलिए सेल्स सेल्स का देख लिया हम, अब देख लेते हैं हम कॉस्ट वाले का एक बार। चलिए कॉस्ट वाले का देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री, इस बार अब मैंने देना स्टार्ट कर दिया, पता है कॉस्ट। सर कॉस्ट कितने का है, मान लेते हैं सौ रुपए का है, और जीपी किस पे है, जीपी मैंने बोला ऑन कॉस्ट, कितने परसेंट, पच्चीस परसेंट। सेल्स क्या है, सेल्स नहीं पता सर, आपको निकालना है। और सर जीपी क्या है, जीपी भी नहीं पता, आपको निकालना है। तो ऐसे सिचुएशन में आगे चलते हैं आंसर की तरफ। सर आंसर क्या होगा इसमें, आंसर देखिए कॉस्ट दे रखा है और जीपी किस पे है, कॉस्ट पे ही है, तो सिंपल निकाल सकते हैं। सर जीपी पूछा है पहले आपने, तो जीपी मैं पहले जवाब दूंगा, तो सौ पे पच्चीस परसेंट यानी पच्चीस रुपए। सर सेल्स पूछा है तो सेल्स तो हमारा क्या होता है सर, सेल्स होता है हमारा कॉस्ट और उसमें क्या जोड़ दें हम, जीपी। कॉस्ट और जीपी। अगर मैं कॉस्ट और जीपी की बात करूं तो हमें सेल्स नहीं पता, ठीक है, लेकिन कॉस्ट तो पता है ना सौ, और जीपी पता है ना हमें पच्चीस, तो ये क्या आ गया हमारा एक सौ पच्चीस आ गया हमारा सेल। मैंने यहाँ क्यों लिख दिया इसे, यहाँ नहीं लिखना, तो आ गया एक सौ पच्चीस। और मैं एग्जाम्पल सौ रुपये इसलिए ले रहा हूँ, जितने ही बच्चे देख रहे होंगे लाइव क्लासेस में, जितने बच्चे चाहे आप हैं, आप इजीली माइंड में कैलकुलेट कर पा रहे होंगे, यही होगा प्रोसेस को बस मैं निकाल रहा हूँ यहाँ पे कि ऐसे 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 है, बाकी पता पहले चल रहा होगा। अगले पॉइंट पे चलते हैं। ठीक है सर, अगले पॉइंट पे चलते हैं। दिख रहा है ये एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में मैंने आपको कॉस्ट दे दिया, कॉस्ट दे दिया मैंने सौ रुपए और जीपी दे दिया मैंने ऑन सेल सेल्स 25 परसेंट, या हम 25 परसेंट की जगह पे कर देते हैं 20 परसेंट। सेल्स हमारा नहीं पता सर, क्वेश्चन मार्क है, और जीपी भी नहीं पता सर, क्वेश्चन मार्क है। तो अब अगेन हम क्या डायरेक्ट परसेंटेज निकाल सकते हैं क्या? बताइए, डायरेक्ट परसेंटेज निकाला जा सकता है? आप देखिए यहाँ पे क्या है, ये कॉस्ट, और ये किस पे बात कर रहा है, नहीं निकल सकता, पूरी इक्वेशन बनानी पड़ेगी। यहाँ पे तो हमने डायरेक्ट परसेंटेज निकाल लिया था, देखो जीपी 25, क्या यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ जीपी 20? नहीं बोल सकता। तो यहाँ पे हमारा क्या रहेगा, sales is equal to cost plus GP, sales is equal to cost plus GP. Sir sales पता है क्या? नहीं पता जी, एक्स मानिए। सर कॉस्ट पता है क्या? पता है, सौ मानिए। सर जीपी हम निकाल सकते हैं, सेल्स के ऊपर निकलेगा, सेल्स को एक्स माना है तो इसी के ऊपर तो निकालेंगे, तो एक्स बाय फाइव, एक्स की वैल्यू सॉल्व करिए, इधर आ जाएगा, इधर जब आ जाएगा तो x minus x by five is equal to hundred, ये क्या आ जाएगा थ्री एक्स फोर एक्स, ये आ जाएगा four x, four x divided by five is equal to hundred, और ये आ जाएगा हमारा पाँच सौ डिवाइडेड बाय चार, तो एक सौ पच्चीस रुपये सेल्स आ गया। और आपको अगर कॉस्ट पता है पहले से तो आप जीपी इजीली फाइंड कर सकते हैं और जीपी का वैल्यू बता देंगे सर एक सौ पच्चीस का सेल्स है और माइनस में कॉस्ट कर दो सौ रुपये का, तो ये आ गया हमारा पच्चीस रुपये। तो ये हमने निकाल लिया एक सौ पच्चीस है और ये कितना है हमारा पच्चीस है, पच्चीस है। बताइए कोई डाउट? ये सारा समझ में आया? यानी इस वाले एग्जाम्पल से हम सिर्फ एक ही पॉइंट पे पहुँच पाए हैं कि सर अगर सेल्स दे रखा हो और जीपी ऑन सेल्स हो तो डायरेक्ट निकाल लेंगे, अगर सेल्स दे रखा हो और जीपी ऑन सेल्स की बजाय कॉस्ट पे बोलता है तो हमें पूरा करना पड़ेगा। इसी से बचने के लिए एक थोड़ा सा शॉर्टकट, शॉर्टकट जो परसेंटेज हम लिखेंगे यहाँ, मैक्सिमम चांसेस रहता है कि एग्जामिनर जो है ना यही परसेंटेज यूज करता है। मैक्सिमम चांसेस रहता है कि एग्जामिनर जो है यही परसेंटेज यूज करता है कुछ एक। सर कौन सा परसेंटेज?
चलिए यहाँ पे लिख देते हैं हम कॉस्ट और यहाँ लिख देते हैं सेल्स। हमेशा याद रखना सेल्स के ऊपर जीपी अगर 20 है तो कॉस्ट के ऊपर बढ़ के होगा, ठीक है ना। अगर आप सेल्स पे 20% कमा रहे हो तो कॉस्ट पे 20 नहीं कमाओगे, कॉस्ट पे ज्यादा परसेंटेज करना पड़ेगा तब 20% के इक्वल आओगे आप, यानी कॉस्ट पे 25% कमाओगे तब होगा। सर ऐसा क्यों? यहाँ पे देख लो कहानी मैंने बताया है आपको। यहाँ पे कितना था हमारा जीपी ऑन कॉस्ट कितना था, 25 था ना, और यहाँ जीपी ऑन सेल कितना था, 20 था। दोनों केस में देखो, समझ रहे हो बात को। तो कॉस्ट के ऊपर हमेशा जीपी हमारा बढ़ के होता है और सेल्स के ऊपर जीपी क्या होता है, कम होता है। तो चलिए अगर आपको कॉस्ट पे मैं स्टार्टिंग से लेके चलता हूं, अगर कॉस्ट पे आपको बोला जाए ना कि 20% है, अगर कॉस्ट पे बोला जाए आपसे कि सर जीपी जो है 20% है, 20%, तो सेल्स पे पता है कितना होगा, 16.666, कैलकुलेटर पे पूरे 6 तक ले जाना, आपका एक्यूरेट आंसर आएगा। अगर कहा जाता है कि सर अगर इस पे 25 हो तो इस पे कितना होगा, 20 होगा। अगर इस पे 33.333 या इसको ऐसे भी लिखते हैं हम 33 1/3% भी लिखा जाता है, तो इस केस में पता है कितना होगा, इन दोनों केस में ये होगा हमारा हमेशा 25%। इसके बाद आगे देखा जाए तो अगर हम बोलते हैं 50% है कॉस्ट के ऊपर, तो याद रखना सेल्स पे होगा हमारा, और ये 333 कैलकुलेटर पर पूरा डिजिट ले जाओगे तो आ जाएगा। तो सर ये कैसे हम अप्लाई करेंगे, चलिए अप्लाई इसी पे कर लेते हैं, नीचे जगह है। ये तब अप्लाई करना है आपको जब दोनों डिफर हो, कॉस्ट भी डिफर हो और जीपी भी डिफर हो। यहाँ पे देखते हैं सेल्स है और सेल्स, इस पे नहीं करना अप्लाई, ये तो डायरेक्ट निकल जाएगा, क्या अप्लाई करेंगे। यहाँ पे सेल्स है और कॉस्ट की बात कर रहा है, तो कॉस्ट पे 25 है तो सेल्स पे बनाया जा सकता है, तो कॉस्ट पे ढूंढो 25 तो सेल्स पे कितना होगा 20, तो डायरेक्ट देखो सेल्स पे निकाल लो, सेल्स हमारा 100 है, इसका डायरेक्ट 20% निकालेंगे हम तो हमारा क्या आ गया जीपी 20 और कॉस्टिंग डायरेक्टली निकल जाएगा जो हमने निकाला है। तो ये वाला जो प्रोसेस है ना हमारा, ये वाला प्रोसेस, इस प्रोसेस से बच पाएंगे। और जो परसेंटेज लिखा है एग्जामिनर इसी परसेंटेज के ऊपर मैक्सिमम टाइम पे क्वेश्चन पूछता है। तो सर ये कोई फॉर्मूला है, ट्रिक है? कोई फॉर्मूला कोई ट्रिक नहीं है। जो ज्यादा बार रोटेशन में पूछा जाता है एग्जामिनर के द्वारा वो चीजें मैंने फिक्स करके आ, मैंने लिख लिया है और वही बच्चों को बता देता हूं सो that exam में जल्दी से जल्दी हो पाए। समझ में आई बात आपको? चलिए इस पे अप्लाई कर सकते हैं क्या हम? कॉस्ट पे है और ये भी कॉस्ट, इस पे अप्लाई नहीं होगा। इस पे अप्लाई किया जा सकता है, ये कॉस्ट है और बोल रहा है सेल्स पे, तो सेल्स पे 20 बोल रहा है ना, तो कॉस्ट पे कितना होगा पच्चीस। तो सिंपल देखो यहाँ पे, अगर आपसे कॉस्ट के ऊपर पच्चीस परसेंट निकालना है और कॉस्ट ही दे रखा है तो सेल्स निकाला जा सकता है, या जीपी पहले निकाल सकते हैं। जीपी बिल्कुल निकाला जा सकता है। जीपी क्या होगा हमारा, सौ रुपए था और इसके ऊपर हमें अप्लाई परसेंटेज बीस नहीं करना, हमने तो कन्वर्ट कर लिया उसको, कितने करना है हमें, पच्चीस। तो देखो यहाँ पे जीपी आ गया कितने, पच्चीस, और यहाँ पे भी देखो जीपी हमने निकाला था पच्चीस। तो ये देखो एक स्टेप में हो गया, और एक स्टेप के आपको परसेंटेज पता तो कैलकुलेटर पे खत्म, समझे बात। तो यहाँ पे कुछ सेल्स और जीपी से रिलेटेड ये चीजें रहती है। तो आपके बुक में लास्ट क्लास में जो क्वेश्चन किया था, और भी मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ कि किस किस तरीके से होने वाला है। हमने क्वेश्चन नंबर, आपको एक होमवर्क भी दिया था, क्वेश्चन नंबर टेन। देखो टेन जो करा था ना हमने, टेन का जो एडजस्टमेंट नंबर फाइव करा था, इसमें कहता है stock of Beta limited three thousand worth, तो स्टॉक बीटा लिमिटेड में इंक्लूडेड है तो सेलिंग प्राइस है भाई, और बोलता है कॉस्ट पे पच्चीस परसेंट। अच्छा सेलिंग प्राइस दे रखा है, क्वेश्चन नंबर मैं टेन की बात कर रहा हूं, सेलिंग प्राइस दे रखा है और प्रॉफिट किस पे बोल रहा है, कॉस्ट पे, तो अलग बातें हो गई। तो प्रॉफिट कॉस्ट किस के ऊपर पच्चीस बोल रहा है सर, कॉस्ट के ऊपर अगर पच्चीस बोल रहा है तो ऑटोमेटिक हमें पता है सेल्स पे कितना कैलकुलेट करना पड़ेगा, बीस परसेंट, और तीन हजार का सीधा बीस परसेंट निकालो, देखो छह हजार, और लास्ट क्लास में याद होगा कि मैंने किससे एंट्री करा था, छह हजार से। और भी देख लेते हैं सर किस क्वेश्चन, हाँ हाँ नहीं मैं, अच्छा थर्टीन का फोर पार्ट सेम ना, क्योंकि इसी टाइप का कर लेंगे हम। एक क्वेश्चन आया सर थर्टीन का फोर्थ पार्ट है, बिल्कुल थर्टीन का फोर पार्ट क्वेश्चन में एडजस्टमेंट ही तो करना है। चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है, थर्टीन के फोर पार्ट में पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का हमारा है फोर, बुक कौन सी है सर, जे आर मोंगा बुक है, b.com ऑनर्स। कहता है the stock of Guru limited, यहां पे दो कंपनी है, गुरु लिमिटेड है, जी लिमिटेड बोल देते हैं, और एक है के लिमिटेड। दोनों का समझने के लिए एक बैलेंस शीट भी बना लेते हैं रफली, है ना। क्वेश्चन में क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है स्टॉक ऑफ जी लिमिटेड, पहले कौन किसको टेक ओवर कर रहा है ये देख लेते हैं। कहता है यहाँ पे ऑब्जर्व, जी ने के को खरीद लिया, यानी ये कंपनी खरीदने जा रहा है इसको, ये कंपनी इसको खरीदने की तैयारी में, ठीक है सर। कहता है स्टॉक ऑफ जी लिमिटेड, इसके पास कोई स्टॉक है, कितने का स्टॉक है सर, पैंतालीस हजार।
आगे कहता है परचेज फ्रॉम कृष्ण लिमिटेड, इससे खरीदा है। परचेज जो किया है इसने किससे किया है? इससे किया है, कोई बात नहीं। मेड अ प्रॉफिट 25% ऑन कॉस्ट, और ये जब कभी भी इसको सामान बेचता था तो ये कॉस्ट के ऊपर कितना कमा लिया करता था? 25% कमा लिया करता था। तो पहले हम एक पार्ट, उसके बाद क्या कहता है, where the stock of Krishan limited छत्तीस हजार रुपए, यहाँ पे भी स्टॉक है भाई, इसके पास भी स्टॉक है छत्तीस हजार, इसकी भी कुछ बातें कर रहे हैं। गुड्स परचेज गुरु लिमिटेड, देख लो भाई ये क्या कर रहे हैं कि एक दूसरे से खरीदारी कर रहे हैं, तो ये जो स्टॉक है ये इसने इससे खरीदा था, समझ रहे हो बात को। वेयर गुरु लिमिटेड 25% कमाता था ऑन सेल्स, और ये जो प्रॉफिट कमाया करता था इससे वो 25% कमाता था, लेकिन किस पे कमाता था? सेल्स पे। क्वेश्चन मैं दोबारा आपके पास है, तो सिंपल सी बात है, ये दोनों आपस में बेचते हैं, इसने खरीदा है तो हमें पहले इसके पॉइंट ऑफ व्यू से चलना है। सर इसमें पैंतालीस हजार रुपए का जो स्टॉक है ना वो इससे खरीदा गया था, अब ये कंपनी तो मेरी है, ये कंपनी किसकी है? मेरी कंपनी है, और मेरी कंपनी है तो मैंने अपनी कंपनी से खरीद लिया, और इस कंपनी ने चालाकी क्या दिखाया, कितने परसेंट प्रॉफिट मार्कअप रखा था? 25। ये बोल रहा है मैं कॉस्ट पे 25 रख रहा हूं, लेकिन कॉस्ट तो बताया ही नहीं। अब इस कंपनी के अंदर जैसे ही आ गया, अगर सामने वाले पार्टी बोले, सामने वाला पार्टी बोले कि हमने कॉस्ट पे 25 कमाया है, तुम्हारे स्टॉक में जो तुम्हारे पास स्टॉक है ना उस पे मैंने 25% कॉस्ट पे कमाया है, तो इसका मतलब समझ जाओ कि हमारे पास जो स्टॉक है ना ये, ये एसपी पे होगा, सेलिंग प्राइस पे होगा। किसके लिए? इसके लिए। मेरे लिए तो कॉस्ट ही है ये, लेकिन सामने वाला क्या बोलेगा, जो तेरे पास सेल्स है उस पे मैंने 20%, जो तेरे पास स्टॉक बेचा था, बेचा था का मतलब सेल्स हो गया ना, उस पे मैंने पैसे कमाए हैं लेकिन कॉस्ट पे कमाए। तो सिंपल सी बात है, कॉस्ट पे कितने परसेंट है, लेकिन हमें पता क्या है, सेल्स। कॉस्ट पे तूने कमाए 25 और मुझे सेलिंग प्राइस पता है, तो दोनों डिफर हो गया, तो अप्लाई कर दे। क्या कहा था मैंने, कॉस्ट पे कितना होगा हमारा, अगर 25 तो सेल्स पे कितना होगा, तो देखिए सीधा हमें क्या करना है यहाँ पे, सीधा 20% निकाल देना है किस पे, पैंतालीस हजार पे, और पैंतालीस हजार पे सीधा सीधा 20% निकाल लेंगे और हमें पता चल गया जी अनरियलाइज प्रॉफिट जो है वो है नौ हजार रुपए। एंट्री क्या करेंगे, स्टॉक को कम करेंगे अपने और गुडविल से मैच कर देंगे, समझ रहे हो। पहले तो ये देखो एक पार्ट, इस पार्ट में किसी को दिक्कत है तो पहले डाउट बताइए, इसके अंदर क्वेश्चन की मैं बात कर रहा हूं, क्या दिक्कत है आप हैंड रेज करके पूछ सकते हैं, क्लियर कर दूंगा पूरा।
बताइए आप अदिति, आप हैंड रेज करिए, वॉइस आ जाएगी, उससे मैं क्लियर कर दूंगा आपको डाउट आ रहा है, कंफ्यूजन जो भी है क्लियर कर लेना आप, नहीं तो आगे तक दिक्कत रहने वाली है। एक सेकेंड, अरे ये क्या हुआ, एक बार दोबारा हैंड रेज करना अदिति, वो थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया था, दोबारा करो एक बार हैंड रेज। यस बताइए क्या कंफ्यूजन है।
Sir good morning sir.
Good morning.
Sir actually ये मेरी सेकंड क्लास है, मैंने फर्स्ट क्लास ली थी कल, आज मेरी सेकंड क्लास है। तो सर मेरे को ना इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, आपने जो कॉस्ट और ये सेल्स वाली चीज जो समझाई है ना,
हम्म हम्म हम्म।
इसमें मेरे को कंफ्यूजन हो रहा है।
तो देखो इसके अंदर ना आपकी सेकंड क्लास है तो थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा। आपको मैं यही थोड़ा सा एडवाइस करूँगा कि आप ना पहले फर्स्ट क्लास से देख लीजिए एक बार, जब आप फर्स्ट क्लास से पूरा देख लेंगे ना तो फिर सो that मैं अच्छे से क्लियर कर पाऊंगा।
हाँ जी। हाँ जी।
और पहले फर्स्ट क्लास से देखिएगा क्योंकि सेकंड क्लास है, आपने अभी रिसेंटली ज्वाइन किया है तो कंफ्यूजन रहेगी। फर्स्ट क्लास के बाद जैसे जैसे डाउट होगा मैं अपना नंबर दे देता हूँ यहाँ पे चैट में, आप उस पर मुझे WHATS APP कर सकते हैं, और WHATS APP का जैसे मेरे पास टाइम अवेलेबल होगा मैं रिप्लाई जरूर कर दूंगा, वो मैं नंबर दे देता हूँ आपको, ठीक है ना?
ठीक है सर। हाँ जी सर।
ठीक है, ठीक,
Thank you sir.
Okay okay. चलिए अब एक कहानी हमने निपटाया है यहाँ पे, एक कहानी किसका निपटाया है, जो इसके अंदर स्टॉक है उसकी बात हमने की है बस यहाँ पे। दूसरी कहानी क्या है सर, इसके भी तो स्टॉक है। जब मैं इस कंपनी को खरीदूंगा, जब मैं इस कंपनी को परचेज करूंगा तो आप ध्यान से सोचिए ये स्टॉक भी मेरे पास आएगा और मैं अपने स्टॉक में जोड़ूंगा और फिर पता चलेगा ए, ले मैंने जो प्रॉफिट में उससे बेचा था वही मेरे अंदर जुड़ गया आके, तो यानी अब फिर मेरा स्टॉक गड़बड़ हो गया। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, हम इसकी एंट्री तो कर नहीं रहे कि हम इसका स्टॉक कम कर दें, यानी हम इसके स्टॉक को भले ही आपको दिख रहा है 36 का, लेकिन जब मेरे पास आएगा तो इसकी वैल्यू 36 नहीं रह जाएगी, इसके अंदर से प्रॉफिट वैल्यू निकाल के फिर वो मेरे पास आएगा। सर इसमें कितना प्रॉफिट वैल्यू जुड़ा हुआ होगा, सिंपल सी बात है सर, यहां पे 25% किस पे कमा रहा है, सेल्स, और ये कमा रहा है सेल्स के ऊपर, और इसके लिए 36,000 क्या है, सेल्स है। तो 25% निकालोगे सेल्स के ऊपर तो क्या आ जाएगा हमारा 36,000 इंटू में कितने, जो कि आ जाता है 9,000। यहां पे भी क्या था और यहां पे भी 9,000 है। अब मैंने उस कंपनी के जो स्टॉक को खरीदा ना, वो 36 का नहीं खरीदा, 36 से सस्ते में खरीदा, तो एक कहीं ना कहीं जनरेट हो जाता है कैपिटल रिजर्व। क्या जनरेट हो जाता है हमारा? Capital reserve. तो हम उसके स्टॉक को सस्ते में खरीदेंगे तो हमारा कहीं ना कहीं कैपिटल रिजर्व जनरेट होगा। तो हम एक तरफ यहां पे हमारा क्या जनरेट हो रहा है, गुडविल, क्योंकि आपने एंट्री बताया सर यहां पे एंट्री करो गुडविल और टू स्टॉक, और इधर जनरेट हो रहा है कैपिटल रिजर्व, तो इस गुडविल को कैंसिल कर देंगे। कैंसिल जब हम इस एंट्री, अगर यहां पे ऐसा है तो कैंसिल कर देंगे, तो कैंसिल करने का एंट्री क्या होगा हमारा, capital goodwill capital reserve to, और ये पूरे 9000 आपस में नॉक ऑफ सेट ऑफ हो जाएगा जब दोनों कंपनी में प्रॉफिट हो तो। देखिए तो आप बुक में भी देखेंगे एक एंट्री करा हुआ है 9000 रुपए का, हाँ, हाँ, गुडविल टू स्टॉक भी मिलेगा आपको 9000। ये तो ये वाली एंट्री है जो इसने किया, पहले गुडविल क्रिएट किया, उसके बाद दूसरी तरफ हमारा क्या बन रहा था यहाँ पे सर, दूसरी तरफ बन रहा था हमारा कैपिटल रिजर्व, तो कैपिटल रिजर्व कर दिया, ठीक है। मैं ये वाला क्वेश्चन पूरा ही कराऊंगा बोर्ड पे, पहले छोटे छोटे एडजस्टमेंट एक बार हिंट दे दूं फिर मैं पूरा करा दूंगा। और भी देखिए, क्योंकि अनरियलाइज प्रॉफिट को आज अच्छे से कर लेते हैं। अगला पॉइंट किसमें है ढूंढिए, कोई और क्वेश्चन मिल रहा है क्या इसमें? हम्म, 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 हम्म। कौन सा क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर 20, फोर्थ पार्ट। ये तो लिक्विडेशन एक्सपेंस है शायद। अच्छा आगे भी कह रहा है ना, कहता है A limited 60,000 worth 60,000 good still in A limited creditor. ये डेटर क्रेडिटर की बात कर रहा है, जीपी वाला नहीं है ये, ये डेटर क्रेडिटर की बात कर रहा है कि उसको सामान बेचा था वो उसके स्टॉक में इंक्लूडेड है। चलिए आपको मेनली पता तो चल गया ना, प्रैक्टिस करोगे तो खुद ब खुद डाउट बता दोगे आपके सर इसमें डाउट आ रहा है। हाँ नहीं है, इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये। चलिए अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन के ऊपर। स्टार्टिंग से हम चल रहे थे क्वेश्चन नंबर 10 पे।
मैंने आपको एक होमवर्क दिया था लास्ट क्लास में, याद हो, मैंने कहा था बिल्कुल साफ साफ करना, और मैंने दिया था क्वेश्चन नंबर नाइन था, कौन सा नाइन तो मैंने कर दिया था, मिहुल वाला था ना, नहीं राहुल, और टेंथ दिया था मैंने। टेंथ में आपको जो दिक्कत आई होगी, पहले एडजस्टमेंट में कुछ भी दिक्कत नहीं है, सेकंड में नहीं दिक्कत, थर्ड एडजस्टमेंट में नहीं, मैंने टेंथ तो करा ही नहीं, मैंने क्वेश्चन दिया था, जो क्वेश्चन मैंने किया था उसी को बोला था मैंने करके लाने के लिए। नाइन्थ ना, तो आप सबने नाइन्थ किया है, कर रखा है, तो अब मैं टेंथ क्वेश्चन का हर एक एडजस्टमेंट करूँगा। एक तो कर दिया मैंने, तो टेंथ का हर एक एडजस्टमेंट, क्योंकि मेरी कोशिश है पूरा क्वेश्चन करने में टाइम लगेगा, तो मैं फटाफट से पीसी निकाल दूँ और पीसी निकालने के बाद एडजस्टमेंट समझा दूँ, ठीक है। सो that PC निकालने के बाद एडजस्टमेंट समझा दिया तो आप जर्नल एंट्री कर पाओगे, और जहाँ जर्नल एंट्री हुआ बैलेंस शीट आप कर लोगे, जिस बैलेंस शीट में आपका डाउट रहेगा वो मैं सॉर्ट आउट करता जाऊँगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर चलते हैं हम टेन पे। क्वेश्चन नंबर टेन में कहता है बीटा डिस्चार्ज परचेज कंसिडरेशन, कहता है उसका परचेज कंसिडरेशन जो डिस्चार्ज करने वाले हैं हम, पहले पीसी निकाल लेते हैं, कैसे डिस्चार्ज करेंगे। क्वेश्चन में कहता है कि एक लाख, आ, दस हजार इक्विटी शेयर सौ रुपए का एक है एट अ प्रीमियम, तो हम देंगे इसे इक्विटी शेयर कैपिटल कितने, दस हजार, सौ रुपए का एक है लेकिन उसे प्रीमियम पे तो मैं मल्टीप्लाई कितने करूँगा, एक सौ पाँच, तो कितने आ गए दस लाख पचास हजार, ये तो इक्विटी मिल गया। बोल रहे कि इशू ऑफ प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए का एक, discharge preference share holder Alpha Limited ten percent premium पे, तो ठीक है सर, उसके पास जो प्रेफरेंस शेयर मैं देख पा रहा हूँ वो है बारह लाख का, नहीं किसने किसको खरीदा, यहाँ पे खरीदा बीटा लिमिटेड, तो आठ लाख का प्रेफरेंस शेयर है। कह रहा है कि हमारी कंपनी का आपको प्रेफरेंस साढ़े चार लाख का है, अच्छा ऊपर प्रेफरेंस शेयर है, साढ़े चार लाख का इसका प्रेफरेंस शेयर था, बोला कि आपको हम प्रेफरेंस शेयर तो देंगे। अब ध्यान दीजिएगा प्रेफरेंस शेयर के बारे में क्या कहता है, preference share hundred rupees each at par discharge the preference share holder of Alpha Limited. Alpha Limited के प्रेफरेंस शेयर को दिया जाएगा एट अ प्रीमियम, किस पे दिया जाएगा, यानी यहाँ पे हम आपके एट परसेंट वाले प्रेफरेंस शेयर को hundred rupees at par to discharge, हम जो डिस्चार्ज करेंगे वो एट पार ही देंगे, बदले में डिस्चार्ज के preference share holder Alpha Limited at a premium. तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा जो है कितने थे हमारे फिफ्टी नाइन, और प्रीमियम कितने परसेंट कह रहा है ये, कितने कह रहे हैं दस परसेंट, तो दस परसेंट के हिसाब से देखा जाए तो सौ रुपए का एक है ना, एक सौ दस। मल्टीप्लाई करिए क्या आता है, ये चार पचास हो गया ना, इसको पहले तो कम कर दो, मैंने ये ज्यादा ले लिया, चार पचास में से दो जोड़े हो पैंतालीस सौ होगा ये, बताइए चार लाख पचानवे हजार एक तो ये मिलेगा, उसकी कंपनी को हमने प्रीमियम पे दिया है बस, और कुछ तो कह नहीं रहा। The debenture holder Beta limited convert equivalent number of आपका अल्फा लिमिटेड डिबेंचर कन्वर्ट होता है तो उसकी कोई पीसी का पार्ट नहीं है, क्योंकि सिर्फ हम जो उसको पेमेंट कर रहे हैं वो यही दो पेमेंट कर रहे हैं, तो यही दो पार्ट क्या बन जाएगा हमारा पीसी। कितने का बन गया, चौदह लाख पंद्रह, ये रहा पंद्रह लाख पैंतालीस है। जो इसका ऑनर है उसको सिर्फ ये दो चीजें मिलेगा, पीसी निकल गया, जनरल एंट्री सारा हो सकता है। अब एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। कहता है the debenture of Beta limited convert equivalent number of, यहाँ गलत कर, the debenture of Beta limited to be convert into equivalent number of debenture of Beta limited. यहाँ पे बीटा लिमिटेड नहीं होना चाहिए, the debenture of Alpha limited कर दो उसको, ठीक है ना, वो मिसप्रिंट है, उसे कर दो डिबेंचर ऑफ, क्योंकि अल्फा लिमिटेड के डिबेंचर कन्वर्ट करेंगे ना बीटा में, तो हम तो वहाँ अल्फा आएगा। कहता है the sundry debtor of Alpha limited include पच्चीस हजार रुपए ड्यू फ्रॉम अल्फा लिमिटेड। ये बिल्कुल ठीक लिखा है कि sundry debtor of Alpha limited, Alpha limited के जो सन्ड्री डेटर है पच्चीस हजार बीइंग ड्यू फ्रॉम, यहां पे भी गलत कर दिया, हाँ यहाँ बीटा होगा, ठीक है, यहाँ पे बीटा करो तो सर डेटर इंक्लूड है और उसमें डेटर है तो एक जगह डेटर इंक्लूड होगा, एक जगह क्रेडिटर इंक्लूड होगा, तो सो that आप जनरल एंट्री पे भी देख सकते हो, sundry debtor to sundry creditor, sundry creditor to sundry debtor कर देंगे, समझ रहे हो, बताया था ये। चलिए अब आगे कहता है क्वेश्चन में बिल्स पेबल, ये वाला नहीं बताया तो मैं लिख लेता हूं। एक अल्फा लिमिटेड है कंपनी लिख लो पहले आप, और एक कौन है, बीटा लिमिटेड। एक अल्फा लिमिटेड है, एक बीटा लिमिटेड है। किसने किसको खरीदा बताओ? बीटा ने अल्फा को खरीद लिया, यानी ये बायर है। कुछ दो पॉइंट मिसप्रिंट था, ठीक करवा दिया वो। कहता है bills payable of Alpha limited, Alpha limited का बीपी जो कि है सात हजार का, being the amount bill accepted in favour of Beta limited, और इसको देना था बीटा को। Bills receivable of Beta limited पांच हजार only being bills due on Alpha, और इसके पास शो हो रहा है सिर्फ पांच हजार रुपए। तो सर ऐसी क्या कहानी हुई यहाँ पे?
कंफ्यूजन यहाँ पे ये है कि सर इसने तो प्रॉमिस किया था कि भाई बीटा मैं तुझे सात हजार रुपए दूँगा, लेकिन बीटा कह रहा है कि भाई तुझसे लेने कितने हैं मुझे, पाँच हजार, यही कह रहा है ना बीटा। तो इसका मतलब दो हजार इसने पहले ही कभी ले लिया होगा या बिल डिस्काउंट करा लिया होगा बैंक से जाके। बीआर डिस्काउंट होता है ना, मान लेते हैं इसके पास जब इसने दिया, इसके पास चल चल के कितना आया होगा, इसके पास चल चल के सात आया होगा, और सात में से इसने दो क्या कर लिया होगा, बैंक से डिस्काउंट करा लिया होगा, तो इसके पास कितना जुड़ा होगा बिल्स रिसीवेबल के अंदर, पाँच ही तो जुड़ा होगा बिल्स रिसीवेबल में। बैकग्राउंड को समझो आप। मैंने कहा कि भाई मैंने तुम्हें बीपी दिया है, मैं तुम्हें पैसे दूँगा, बीपी लो सात हजार, तुम कह रहे हो मेरे पास बीआर है जो तुमसे लिया था पाँच हजार, तो दोनों की बात तो डिफरेंस हो गई ना। तो डिफर क्यों हुआ, क्योंकि उसने दो हजार का बीआर बीपी कहीं ना कहीं एक्सचेंज कर दिया होगा, इसलिए उसके पास है। तो यहाँ सेट ऑफ करेंगे तो एक तरफ से हमारा डेटर कम हो जाएगा और एक तरफ से क्रेडिटर कम हो जाएगा। सर मेरा तो डेटर कम होगा, बीआर कम होगा, तो मेरा बीआर कम होगा तो टू बीआर लिखूँगा, लेकिन अमाउंट जो लोअर होता है हमेशा वही कैंसिल होता है। और मैं क्या करूँगा, मैंने क्योंकि तुम्हारे सारे बीपी को खरीद लिया है तो मैं बीपी को भी डेबिट कर दूँगा, कितने से कर दूँगा मैं, पाँच हजार से। समझे बात आप? दो हजार का यहाँ कोई रोल, हाँ अगर ये दो हजार की बात आगे और क्वेश्चन इंटरेस्टिंग हो जाता, बोलता ये डिस्काउंट कराया था डिसऑनर्ड हो गया, तब वहाँ पे बैंक से हमारा रिवर्स आता, हमारा बैंक कम हो जाता और बी बी आर वापस आ जाता हमारा, ठीक है। तो आप यहाँ पे एंट्री देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा बीपी बिल्स रिसीवर सिंपल सा कर रखा है। और इसके बाद वाला तो मैंने बता ही दिया आज, तीस हजार वाला पॉइंट, और स्टैचुरी रिजर्व टू ईयर मोर के लिए बनाना है। पिछले क्वेश्चन में बड़े मैंने धीरे धीरे कराया था, इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। तो देखो कुछ बच्चों को ये चैप्टर टफ लग सकता है क्योंकि इसके अंदर कॉन्सेप्ट है और समझना पड़ रहा है। इसका एक ही तरीका है जो लास्ट क्लास में क्वेश्चन किया था ना, देखो पीसी कैसे निकाला जाता है पहले एक दो क्लासेस में है, और जो लास्ट क्लास और लास्ट टू लास्ट क्लास दो क्लासेस में मैं एक ही क्वेश्चन करवा रहा था धीरे धीरे। उस पूरे क्वेश्चन को आप एक बार करिए, आप दो बार करिए, एक बार माइंड में स्ट्रक्चर फिक्स करिए उसको। जैसे ही माइंड में स्ट्रक्चर फिक्स हो जाएगा तो आपको पता चल जाएगा ये अमाउंट ऐसे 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 लिखना है। उसके बाद सारे एडजस्टमेंट को आप जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ एक एडजस्टमेंट है, जैसे मैंने बताया अनरियलाइज्ड प्रॉफिट का, जैसे मैंने बताया कॉमन डेट्स का, इन सभी को एक जगह रजिस्टर पे लिखिए सो that आपको पता चल सके कि सर इसके अंदर एडजस्टमेंट के पार्ट ये हैं। बाकी जब एग्जाम आएगा तो रिवीजन टाइम पे तो मैं सारा करवा दूँगा, अगर टाइम हमें बचता है हमारे पास तो रिवीजन टाइम पे सारा का सारा वो कवर कर लेंगे, ठीक है ना। तो बताइए, इसके बाद होमवर्क में दे देते हैं हम आपको क्वेश्चन नंबर, और रितु आपने बोला बीटा लिमिटेड वाला क्वेश्चन था, समझ में नहीं आया मुझे ये पॉइंट। होमवर्क में क्वेश्चन नंबर इलेवन टिक कर लीजिए।
मर्जर नहीं करना, अगली क्लास का कॉन्सेप्ट रहेगा मर्जर। मर्जर में थोड़ा सा चेंजेस है, वो देखेंगे। क्वेश्चन थर्टीन दिया था मैंने, फोर्टीन भी कर लो, नहीं होगा तो मैं फोर्टीन मैं करा दूँगा। फिफ्टीन कर सकते हो आप, फिफ्टीन पे ट्राई करना। जो एडजस्टमेंट समझ में नहीं आएगा उस पर पॉइंट आउट कर लेना, मैं कराऊँगा। सेवनटीन हो सकता है आपका, तो बस सेवनटीन तक क्वेश्चन ट्राई करिए। टोटल कितने क्वेश्चन है? तीस है इसमें। टोटल कितने हैं? हाँ तेईस है। सेवनटीन तक करिए, मतलब दो क्लासेस मानिए, मैक्स टू मैक्स संडे तक हम इसे वाइंड अप करेंगे चैप्टर को। और इसके बाद जो मैं स्टार्ट करूँगा वो होल्डिंग कंपनी स्टार्ट मैं करवाऊँगा आपका। रिकंस्ट्रक्शन बीच में नहीं कराऊँगा, ऑलरेडी रिकंस्ट्रक्शन के वीडियो मैंने डाले हुए हैं फोल्डर के अंदर, तो आप उसको भी देख के कर सकते हैं। और जिनको लाइव क्लास में लेना, होल्डिंग खत्म होने के बाद मेरा पहला टारगेट होगा रिकंस्ट्रक्शन ही जल्दी जल्दी कवर कराना, उसके बाद फिर लिक्विडेशन, या पहले लिक्विडेशन फिर रिकंस्ट्रक्शन कर लेंगे, ठीक है ना। ठीक है, मैं क्वेश्चन भेज दूँगा। एक बार क्वेश्चन जैसे पीडीएफ भेजा था ना, मुझे भेज देना, कुछ बच्चों का बुक नहीं वो भेजना पड़ता मुझे। मिलते हैं कल सुबह मॉर्निंग में सेवन ओ क्लॉक। ये बुक लीजिए। यस राहुल बताइए।